ख्वाहिशों से ही नहीं गिरते हैं फूल झोली में। इसके लिए कर्म की साख को हिलाना होगा और अंधेरे को कोसने से कुछ नहीं होगा मेरे यार। इसके लिए अपने हिस्से का दिया आपको खुद जलाना होगा। नमस्कार साथियों, मैं Rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार PVRstudy में। तो छात्रों, आप सबको पता है कि बोर्ड की परीक्षाएँ खोपड़ी पे आ गई हैं और हम लोग पढ़ाई लिखाई तेज कर चुके हैं, है ना। आपका त्रिकोणमिति चैप्टर का आज ये लास्ट वीडियो है, लास्ट क्लास है, क्योंकि 8.4 ये लास्ट है। इसमें टोटल पाँच क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन में जो है वो ज़्यादा पार्ट है नहीं, एक ही पार्ट है। दूसरे क्वेश्चन में भी एक ही पार्ट है, हाँ जो भी है, ठीक है। आगे पूरी बात समझते जाइएगा। और जो तीसरा क्वेश्चन है उसमें दो पार्ट हैं, ठीक है। और चौथे क्वेश्चन में क्या है भाई, चौथे क्वेश्चन में बाबू इसमें ढेर सारे पार्ट हैं, पांचवें में भी ढेर सारे हैं। तो हम सब एक ही वीडियो में करेंगे, ठीक है। वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्लास में छोड़ के नहीं जाना। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, इसे जरा ध्यान से देखिए, गौर से और प्यार से देखिए। क्या कह रहा है ऊपर देखिए, स्क्रीन पे क्वेश्चन मैंने दिखा दिया है। त्रिकोणमितीय अनुपातों साइन ए, सेक ए और टेन ए को कॉट ए के पदों में व्यक्त कीजिए। मतलब तीन त्रिकोणमितीय अनुपात हैं, साइन, सेक और टेन, इनको कॉट के पदों में लिखना है, ठीक है। तो कुछ चीजें तो आपको मालूम होनी चाहिए छोटी-छोटी, वो मैं यहाँ पे लिखते जाऊँगा और आपको दिखाते जाऊँगा, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा मैं पहले सूत्र लिखूँगा तो तुम ध्यान नहीं दोगे, क्योंकि उसमें मजा नहीं आएगी, ठीक है। तो पहले क्या करना है बाबू, हमें साइन ए को कॉट ए के पद में लिखना है, ठीक है। तो इसका हल यहाँ से शुरू होता है। देखो स्क्रीन पे दिख रहा है ना, साइन ए, सेक ए और टेन ए, इन तीनों को कॉट ए के पदों में व्यक्त करना है। तो मैं एक एक करूँगा। देखिए बच्चों, आप सभी जानते हो प्यारे साथियों कि साइन ए को हम लिख सकते हैं one upon under root cosec square A. कुछ लोग कहेंगे ऐसे कैसे आप इसको लिख सकते हो, ये कैसे लिख सकते हो? तो भाई देखो बेटा, इसमें क्या है ना, इसमें एक सूत्र होता है साइन ए बराबर, ये फार्मूला है, यहाँ देख लीजिए, उसको मिटा दूँगा गुड़ा वाला, उससे टेंशन मत लेना। ये साइन ए इक्वल होता है वन अपान क्या होता है भाई, कॉसेक ए, ठीक है। वन अपान क्या होता है, कॉसेक ए। तो अगर ये सूत्र होता है तो हम इसको ऐसे भी तो कर सकते हैं, साइन स्क्वायर का A one upon cosec square A, ऐसे भी तो हो सकता है ना, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कहानी समझना, आगे क्या मैं बताने वाला हूँ। ये कॉसेक है, हाँ स्क्वायर ए। अगर यहाँ से हम वर्गमूल, सॉरी वर्ग हटा दें जो स्क्वायर है, तो इधर साइड वर्गमूल हो जाएगा ना, वर्गमूल का चिन्ह लग जाएगा ना। ऐसे देखो सिंपल सा बात है हम्म, भाई, जैसे अगर कहीं ऐसे लिखा है पाँच हाँ स्क्वायर, और इधर लिखा है ए का स्क्वायर। ऐसे होता ना, आप पाइथागोरस प्रमेय पढ़े हो तो यहाँ से अगर ए बराबर निकालेंगे तो अंडर रूट पाँच का स्क्वायर हो जाएगा। इसको आप सभी जानते हो, दस में पहुँचे हो ना, यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो उधर क्या होगा, अंडर रूट लग जाएगा। तो कुछ वैसे कहानी यहाँ हुई, हमने ऐसा क्यों किया इसको? आप कहोगे भाई ऐसी जरूरत क्या पड़ी, क्यों लिखा है इसको आपने ऐसे? तो बहुत सिंपल सा लॉजिक है, क्योंकि हमें इसको क्या करना है बाबू, हमें इसको कॉट में बदलना है। किसमें बदलना है इसको? कॉट में बदलना है, ठीक है। तो आगे देखो इसको क्या लिख सकते हैं। देखिए आगे अब हम इसको क्या कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, ध्यान देना। देखो भाई हमें इसे काट के पदों में लिखना था और मैंने स्क्वायर इसको जानबूझ के बनाया है। स्क्वायर बनाने का रीजन था क्योंकि ये cot square A plus one ये होता है किसकी जगह पर, ये कॉसेक की जगह पे हो सकता है, इसलिए इसको ऐसा बनाया गया। ये आंसर हो गया, आंसर हो गया, क्योंकि हमें साइन ए को कॉट के पद में लिखना था, मैंने लिख दिया, ये कॉट के ही पद में है। देखिए सर्वसमिका इससे आप यहाँ ब्रेकर में लिख लीजिए, ये सूत्र था, इसके माध्यम से इसको किया गया था। यहाँ पे लिखिए, चूंकि क्या होता है ये और cot square A plus one equal होता है कॉसेक स्क्वायर ए। ये मुख्य सर्वसमिका है, याद रखना भैया। हम्म ये सूत्र है बाबू, इसी के मदद से इसको किया गया, ये सर्वसमिका है, इसको लिख लीजिए, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग इसकी जगह पर ये किया जा सकता है या फिर इसकी जगह पे इसको किया जा सकता है, ठीक है। डन, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलिए लिख लीजिए, अगला देखते हैं। स्क्रीनशॉट लेना है तो जल्दी ले लीजिए, क्योंकि मैं इसको स्क्रीन से हटा रहा हूं, बहुत जल्दी करिए। अगला जो है जिसे हमें बदलना है कॉट ए के पद में, वो क्या है, सेक ए है। देखिए साथियों सेक ए को हम लिख सकते हैं इसको अंडर रूट वन प्लस ये टेन स्क्वायर ए, इसकी जगह पे हम इसको लिख सकते हैं। आप कहोगे ऐसे कैसे लिख सकते हो? ऐसे इसलिए लिख सकते हैं चूंकि ये सर्वसमिका होती बाबू, ये होता है ना सेक स्क्वायर ए और प्लस वन, हाँ sec square A plus one equal tan square A, या फिर इसको सीधा सीधा ऐसे मत लिखो, ऐसे कम अच्छा रहेगा, ये इसका थोड़ा उल्टा होता है, ये माइनस का टेन स्क्वायर ए बराबर वन, ठीक है, माइनस का टेन स्क्वायर ए बराबर ये क्या है, ये सर्वसमिका होती है, और इसी के माध्यम से आप इसको निकाल सकते हो। इधर से जब स्क्वायर हटेगा तो उधर वर्गमूल हो जाएगा, ठीक है। हमें इसको क्या करना था, इसको कॉट के पद में लिखना था, क्योंकि क्वेश्चन में कहा था सभी को कॉट के पद में लिखना है ना भैया, तो हम लिख सकता हूं इसको वन अपान ये कॉट स्क्वायर ए, नहीं सही है कि नहीं?
सही है, क्योंकि आप सबको पता है, ये भी तुम्हें पता होना चाहिए कि टेन ए बराबर वन अपान कॉट ए होता है। ठीक है, इसी तरह से साइन ए बराबर वन अपान कॉसेक ए होता है, सेक ए बराबर वन अपान कॉस ए होता है। ये सभी इनके अपोजिट होते हैं, ऐसे ही होते हैं, ठीक है। लेकिन आप कहोगे ये काट के पद में हो गया, नहीं, यहाँ पे आंसर नहीं हुआ। फाइनल आंसर के लिए अभी इसको और भी हल करेंगे, इसका क्रॉस मल्टीपल करेंगे तो कॉट स्क्वायर ए ये प्लस वन और ये कॉट स्क्वायर ए, ठीक है। अंडर रूट दोनों पे लगा, याद रखना, ऊपर और नीचे, ठीक है, ये बात समझ के चलना। तो साथी मेरे क्या करोगे, अब वर्गमूल दोनों में अलग अलग कर दो, cot square A plus one और नीचे का वर्गमूल नीचे कर देते हैं, ठीक है। बहुत ज्यादा हिचकी आ रही, पता नहीं क्या होने वाला है। तो ये ऊपर का वर्गमूल ऊपर ऐसे ही रहेगा, नीचे का क्या होगा, इधर स्क्वायर भी है इसमें, याद रखना। तो स्क्वायर है भैया, तो स्क्वायर और वर्गमूल दोनों हट जाएगा बाबू, तो ये आएगा कॉट ए, ठीक है। यही फाइनल में आंसर हो जाएगा। कुछ लोग समझ नहीं पाए होंगे इस पे से स्क्वायर और वर्गमूल कैसे हट गया, जरा समझना। देखो भाई बाबू समझो इधर, अगर कहीं अंडर रूट तीन का होल स्क्वायर है ना, समझना, जैसे मान लो ये एग्जांपल समझा रहा हूं, जैसे काट वाला था, तो इसका मतलब क्या है जरा सोचो। इसका मतलब है कि अंडर रूट नौ आएगा, तो सीधी सी बात है, तीन त्रिक नौ होता है, तो जब नौ का वर्गमूल करेंगे तो क्या आएगा, तीन आएगा। बोलो आया ना लास्ट में वही आया ना। यानी हम यही अगर आपको बता दें कि इनको कुछ ना करो ना, तो स्क्वायर करके नौ करो ना, इनका वर्गमूल करो, डायरेक्ट तीन निकाल लो, बस डायरेक्ट तीन निकाल लो, वही आंसर है। तो वैसे तो यहाँ पे किया ना, समझ गए ना। मैं तुमने कोई ये नहीं कहा कि काट का स्क्वायर कर दोगे तो काट स्क्वायर हो जाएगा, फिर वर्गमूल करोगे तो काट आ जाएगा। हाँ मैंने कहा डायरेक्ट हटा दो, ठीक है, ये हो गया। क्वेश्चन में क्या कह रहा था एक बार फिर से दिखा देते हैं स्क्रीन पर, भाई दिखा दीजिए। क्वेश्चन कहाँ गया, पहला वाला आप सबको पता है, अभी नहीं आ, आ रहा है। साइन ए, सेक ए और टेन ए, इनको कॉट के पद में लिखना था। मैंने साइन और सेक का कर दिया। अब चलिए टेन ए को कॉट के पद में लिखते हैं, टेन ए। अगला, इसका स्क्रीनशॉट जल, बहुत जल्दी ले लो, ये समझाने के लिए था, बगल में उसको नहीं लिखना है। सबसे आसान यही है, सबसे आसान है, क्योंकि इसमें कुछ करना ही नहीं, सीधा सीधा लिखना है बस। तो भैया टेन ए को हम लिख सकते हैं बाबू वन अपान कॉट ए, बस ये हो गया, यानी पहला क्वेश्चन हो गया एंड, खत्म हो गया। ये सभी याद रखना, ये थोड़ा एक्स्ट्रा बता दे रहा हूं, इधर देख लो। देखो बाबू, साइन ए का जो उल्टा होता है वो होता है कॉसेक ए, तो साइन ए को वन अपान कॉसेक ए लिखा जा सकता है। उसी तरह से कॉसेक ए को वन अपान साइन ए लिखा जा सकता है, ठीक है ना भैया, याद रखना। सेक ए बराबर वन अपान कॉस ए लिख सकते हैं, तो बेटा इसी क्रम में कॉस ए को वन अपान सेक ए भी लिख सकते हो, ठीक है, समझ रहे हो ना। इसी तरह से अगर आगे बढ़े अगले लाइन में तो कॉस ए इक्वल, अच्छा कॉस का हो गया, ठीक है। इसी तरह से टेन ए का होता है, टेन ए को क्या लिख सकते हो, ये सूत्र है, याद रखना, फॉर्मूला है ये, ठीक है, एक्स्ट्रा बता दे रहा हूं। टेन ए को लिख सकते हो वन अपान कॉट ए, मतलब मतलब जो उनके अपोजिट होते हैं वही होते हैं आगे, ठीक है। उसी क्रम में कॉट ए को तुम लिख सकते हो वन अपान टेन ए, ये सब याद रहेगा तभी आगे जाके कुछ कर पाओगे, ठीक है। मैंने साइन का बता दिया, कॉस का बता दिया, अपोजिट टेन का बता दिया, हम्म ठीक है। इनके जो अपोजिट है, साइन का कॉसेक है उसका भी बता दिया, कॉस का सेक है उसका बता दिया, टेन का बता दिया, मतलब ये चार और ये दो छः, छः हो गए ना। ये याद रखना मिनी फार्मूला है। हम्म इनको ऐसे भी लिखा जा सकता है कहीं काम लगे तो, साइन स्क्वायर ये कॉसेक स्क्वायर है, भाई दोनों तरफ स्क्वायर लगा दो क्या जाता है, इसका स्क्वायर करोगे तो वन ही रहेगा, उस पर लगाओ या ना लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक तो ये तरीका जो बताया वो था, एक आप सब पे स्क्वायर लगा के भी लिख सकते हो, सब पे स्क्वायर लगा दो, ये भी एक सूत्र है, ठीक है। सभी पे स्क्वायर लगा के भी एक फार्मूला बन सकता है, तो याद रखना, बिल्कुल याद रखना, कभी नहीं भूलना। इस पता नहीं क्यों ज़्यादा डकार टाइप का आ रहा, हिचकी आ रही, पता नहीं कौन याद कर रहा है इतना। इसे लिख लीजिए, मैं अगला क्वेश्चन दिखाता हूँ। नेक्स्ट नंबर पे आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो सेकंड नंबर दिखाइए भाई, सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पर आपके आ चुका है। ये बहुत आसान है, थोड़ा अलग है सबसे, ये एक ही लाइन का प्रश्न है। क्या लिखा है पढ़िए ऊपर, क्वेश्चन थोड़ा ब्लर होगा लेकिन दिख रहा है ना। कह रहा है कोण दो के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को सेक ए के पदों में व्यक्त कीजिए। मतलब जैसे इसमें कॉट में लिखना था वैसे कोण ए के सभी अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात यानी सेक ए को अगर छोड़ दिया जाए तो साइन, कॉस, टेन, हाँ, कॉसेक और कॉट, इन सबको सेक ए के पद में लिखना है। चलिए करते हैं। देखिए मैंने लिख लिया है साइन ए को। साइन ए को क्या करना है भैया, इनको सेक ए के पद में लिखना है, ठीक है। कोण ए के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात को बोला है, मतलब साइन कॉस सेक कॉस सेक जितना भी बचते हैं सब सब में कोणे लेकर के और उन्हें कॉस सॉरी सेक के रूप में बदल देना, ठीक है? तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं क्योंकि ये सर्वसमिका होती है। आप दस में हो, आपको इतना पता है। तो भैया हो, बाबू हो, कॉस को अभी मैंने बताया कि वन अपान सेक लिख सकते हो तुम। हाँ कॉस की जगह पे क्या लिख सकते हो? वन अपान सेक लिख सकते हो। तो वन माइनस कॉस स्क्वायर की जगह पे वन अपान सेक का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, डन। अब इसको हल करेंगे, आगे सरल करेंगे, क्रॉस मल्टीपल होगा तो sec square A minus one upon ये सेक स्क्वायर ए। कैसे हो गया? सेक स्क्वायर ए का मल्टीपल वन में हुआ, वन का वन में हुआ, सेक स्क्वायर ए का वन में हुआ। ये ऐसे होता है जैसे एक बटा दो माइनस एक बटा पाँच होता है, तो ऐसे ऐसे क्रॉस मल्टीपल होता है ना, बिल्कुल वैसे होता है। इतना हो गया, इतना यहाँ करने के बाद में यहाँ ऊपर आ जाना। ये वर्गमूल का चिन्ह याद रहे दोनों पर है, अंश और हर दोनों में, ठीक है ना बाबुआ, ठीक है ना। हाँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। अब इसमें एक काम कर सकते हो तुम, वो क्या है, वो ये है कि वर्गमूल का चिन्ह दोनों जगह अलग अलग कर सकते हो। ये सेक स्क्वायर ए माइनस का वन और नीचे वाले पर भी ये सेक स्क्वायर ए अलग से, ठीक है। अब क्या होगा, इसके आगे लगा देता हूं, इसको हम ऐसा भी कर सकते हैं sec square A minus one और ये सेक ए, नीचे से वर्गमूल हटा के ही आंसर लिखते हैं, ठीक है। तो ये फाइनल आंसर हो गया। अब इसमें कुछ भी नहीं किया जा सकता है, इस पे स्क्वायर भी था वर्गमूल भी था, तो स्क्वायर हटा देते हैं। ऐसी स्थिति में आपको पता है, मालूम है, मैं कई बार बताया हूं, ऐसा कई बार आया है, है ना। तो कैसे हल करना है इसको, सबसे पहले यहाँ से शुरू करना है, ऐसे यहाँ तक आना है, यहाँ के बाद यहाँ जाना है और फिर यहाँ जाना है। ये हो गया आपका साइन ए का सेक ए के पद में, ठीक है। अगला चलिए करते हैं। अगला भाई कह रहा था सभी को करना है ना, अन्य सभी को, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, डोंट वरी। साइन का हो गया, इसी तरह से कॉस का कर लेंगे। तो कॉस तो आसान है सेक में बदलना, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, कर लोगे ना सभी। लिखो आप लोग कॉस ए बराबर, तो कॉस ए बराबर लिखोगे directly one upon sec A, बस हो गया। लिख देता हूं मैं कॉस ए बराबर वन अपान सेक ए, लेकिन सभी ऐसे नहीं हो जाएंगे क्योंकि इसका अपोजिट था इसलिए ऐसा हो गया। Cos A equal one upon sec A, ये हो गया डन। अन्य सभी को कहा था ना, ठीक है। तो टेन ए को कर लो भैया, यहां लिख दो सर्वसमिका से या सूत्र से, हम्म टेन ए टेन ए को भी हम लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं बाबू? इसको हम लिख सकते हैं sec square A minus one. ये भी क्या? सर्वसमिका से, चूंकि sec square A minus tan square A equal one होता है और इसी सूत्र से ये बन जाता है। कैसे बन जाता है वो तुमको पता है, कक्षा दस में हो, है ना? नहीं आता तो बेसिक मैथ ज्वाइन कर लो बाबू, ठीक है? कैसे करते हैं पता है तुम्हें? भाई यहाँ से हमें टेन का मान निकालना है तो माइनस टेन निकालेंगे तो वन माइनस सेक स्क्वायर हो जाएगा। दोनों तरफ क्या होगा? माइनस से गुणा हो जाएगा। हाँ, दोनों तरफ जब माइनस से मल्टीपल कर दोगे तो क्या हो जाएगा आपका, आगे बढ़ जाएगा, ठीक है, डन। देखो मैं तुम्हें पूरा डिटेल में बता दिया हूँ, देख लो, छाप लो। ये इस तरह से ये टेन ए बराबर इतना हो सकता है इसी सर्वसमिका से। माइनस टेन स्क्वायर ऐसे लिख लिया, बराबर की जगह बराबर लगा के वन को ऐसे लिख दिया, ये सेक स्क्वायर इधर गया माइनस में हो गया। अब माइनस वन से दोनों तरफ गुणा कर दिया तो जो ये माइनस था वो क्या हो गया, प्लस हो गया। तो भैया ये सेक भी प्लस हो गया, वन माइनस हो गया, क्योंकि दोनों तरफ माइनस वन से मल्टीपल हो गया, ठीक है। तो टेन ए बराबर इतना हो गया। ये भी नहीं समझ में आया बेटा तो जीरो लेवल ज्वाइन कर लो, क्योंकि बिना जीरो लेवल ज्वाइन किए आगे कल्याण नहीं है, ठीक है। अगला करते हैं, कौन सा, टेन ए करते हैं। चलो टेन ए को सेक में दिखाएंगे। टेन का तो हो गया था, सिर्फ एक ही बचा था, जो बचा है उसको कर लेते हैं। कॉसेक ए को बदलना है किसमें, कॉसेक ए को बदलना सेक ए के रूप में। तो भैया कॉसेक ए इतना होता है, अभी अभी हम साइन ए का मान निकाले थे इसके रूप में, निकाले थे ना, under root sec square A minus one upon sec A, ऐसे ही कुछ निकला था ना अभी शुरू में, आपको पता है सबको अच्छे से, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। तो ये एक फ्रैक्शन फॉर्म में है बाबू, ये अकेला है, यानी ये भी वन अपान वन कर सकते हैं, इसको क्रॉस मल्टीपल ऐसे कर देंगे, पलट जाएगा ये। तो फाइनल में सेक ए अपान ये अंडर रूट में sec square A minus one हो जाएगा, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपका जो ये क्वेश्चन था इसके सारे पार्ट खत्म हो गए, दूसरा भी एंड हो गया, ठीक है। नोट कर लीजिए, क्वेश्चन सेकंड खत्म। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ आगे बढ़ते हैं। ध्यान देना, बिल्कुल कहीं नहीं जाना है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, बस तुरंत। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर सबसे ऊपर टॉप पे दिख रहा है, ध्यान से देखिए। कह रहा है कि इनके मान निकालिए। मान निकालिए मतलब सीबीएसई बोर्ड में लिखा होगा इवालुएट, क्या लिखा होगा, इवालुएट, ठीक है। तो चलिए इवालुएट करते हैं, यानी इसका हम मान फाइंड करते हैं। कैसे करते हैं, स्क्रीन पर आपको क्वेश्चन दिख रहा है बेटा, sine square 63 degree plus sine square 27 degree नीचे upon cos square 17 degree plus cos square 73 degree यानी अंश, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से हल शुरू करते हैं। साइन स्क्वायर 63 को हम ऐसे रहने देंगे, ठीक है, प्लस की जगह प्लस। देखो बेटा साइन स्क्वायर ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर नब्बे माइनस सिक्सटी थ्री। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना, जब नब्बे से सिक्सटी थ्री घटाओगे तो ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। तो इसकी जगह पे हम लिखेंगे साइन स्क्वायर नब्बे माइनस सिक्सटी थ्री, ठीक है, किसी को कोई डाउट नहीं। चलो ठीक है, डन। आगे देखते जाना। Cos square one seven seventeen, हाँ, और फिर प्लस का साइन है तो प्लस, और कॉस स्क्वायर, देखो बेटा सेवेंटी थ्री को हम लिख सकते हैं नब्बे माइनस सत्रह। क्यों नब्बे माइनस सत्रह लिख सकते हैं क्या? हाँ लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलिए अब समझते जाना, बहुत आसान है, आंसर आ गया। साइन स्क्वायर सिक्सटी थ्री और साइन स्क्वायर नब्बे माइनस थीटा, नब्बे माइनस थीटा बेटा हो जाएगा ये कॉस स्क्वायर थीटा होता है ना भैया, आप सबको पता है नब्बे माइनस थीटा कॉस में बदल जाता है। उसी तरह फिर नीचे वाला जो है ये cos square one seven seventeen, और ये क्या होगा, ये किसमें बदल जाएगा, ये साइन में बदल जाएगा चच्चा, है ना। कॉस नब्बे minus theta equal sine theta, sine नब्बे minus theta equal cos theta, ये सूत्र होता है, ये तुम्हें याद रहना चाहिए। ये हम्म साइन नब्बे माइनस थीटा इक्वल होता है कॉस थीटा, याद रखना ये फार्मूला है, ये सूत्र है, ठीक है। और कॉस नब्बे minus theta equal sine theta, ये सूत्र है, याद कर लेना। ये बड़ा ब्रैकेट लगा है क्योंकि छोटा ब्रैकेट दो बार इकट्ठा नहीं लगता है। समझ में आए क्या है, ये सूत्र है, ठीक है। अब एक फार्मूला ये भी है, समझते जाओ, सारे फार्मूले ही हैं यहाँ पर। ये साइन स्क्वायर थीटा और plus cos square theta equal one होता है, ठीक है। क्या होता है, वन होता है। तो यानी इसके ऊपर की जगह पे क्या करोगे, वन कर दोगे, नीचे क्या होगा, यहाँ भी वन होगा, फाइनल में वन आंसर आएगा। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। इस तरह से आपका पहला पार्ट कंप्लीट होता है। तो बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से झट से, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, इसका सेकंड पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए या वीडियो को रोक करके लिखिए। चलिए सेकंड पार्ट देखते हैं। दूसरा पार्ट देखिए, स्क्रीन पर आपके सामने है, सबसे ऊपर साइड में आपको दिख रहा है। आप इसमें थोड़ा सा माइंड दौड़ाइए अपना और मुझे बताइए। कह रहा है sine twenty five degree into cos sixty five plus cos twenty five into sine sixty five, ठीक है, डन। चलो तो इसमें भी कुछ ऐसे ही करेंगे।
इसको भी हम हल कर देते हैं आधा मिनट के अंदर, ध्यान देना। देखो बेटा लिखा है साइन ट्वेंटी फाइव ना इंटू कॉस सिक्सटी फाइव, तो हम एक काम करेंगे, हम साइन ट्वेंटी फाइव को यहाँ पर ऐसे का ऐसे लिख देंगे, इंटू कॉस है सिक्सटी फाइव ना, तो देखो बेटा कॉस जो सिक्सटी फाइव है उसको मैं लिख सकता हूँ कॉस नब्बे माइनस ट्वेंटी फाइव। मैं क्वेश्चन नहीं लिख रहा हूँ, क्वेश्चन स्क्रीन पे दिख रहा है, देख लो, दिख रहा है ना, यानी कॉस सिक्सटी फाइव को हम ऐसा लिख सकते हैं। फिर प्लस का साइन है तो प्लस लगा देंगे, और कॉस ट्वेंटी फाइव है तो कॉस ट्वेंटी फाइव लिख देंगे, इंटू साइन सिक्सटी फाइव है। देखो बेटा साइन सिक्सटी फाइव की जगह पे तुम लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, साइन नब्बे माइनस ट्वेंटी फाइव लिख सकते हो ना ऐसा। चलो क्वेश्चन खत्म हो गया, मैंने क्वेश्चन हटा दिया, अब सोल्यूशन यहीं से शुरू होता है। तो ये हो जाएगा साइन ट्वेंटी फाइव जैसे था वैसे ही इंटू कॉस नब्बे माइनस थीटा इक्वल हो जाता है साइन थीटा प्लस ये कॉस ट्वेंटी फाइव साइन नब्बे माइनस थीटा इंटू हो जाता है कॉस थीटा। क्या हो जाता है बेटा, कॉस थीटा, थीटा की जगह पे ट्वेंटी फाइव। ये दोनों देखो एक साथ एकदम सेम है, इनका मल्टीपल हो जाएगा साइन स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और ये कॉस स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। Sine square theta plus cos square theta मान होता है वन। कितना आसान था ना, सोल्यूशन हो गया इसका भी। रोक करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो को पुश करके, कोई भी डाउट है तो बताइए, नहीं ना। अगला क्वेश्चन पे बढ़ेंगे फोर नंबर पर, बहुत जल्दी करिए, देर मत किया करिए। और हाँ, अगर आप हमें यूट्यूब पे देख पा रहे हैं बाबू तो बिल्कुल फ्री क्लास के लिए PVRstudy चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। PVRstudy Allahabad channel, PVRstudy 3.0 channel, ये दोनों आपके नाइन्थ क्लास के लिए हैं। PVRstudy 3.0 पर सारी क्लासें मिलती हैं, ठीक है। तो तुरंत सब्सक्राइब करके और क्लास को लाइक जरूर करना। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम लोग कदम बढ़ाते हैं धीरे से। ये क्लास छोटी ही चलेगी, इसका आगे का जो अगला पार्ट होगा उसमें क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव देखेंगे हम, ठीक है। तो बेटा अगला क्लास जरूर देखना, हाँ कमेंट करके बताना अगर देखना चाहते हो तो तुरंत कमेंट करना।